नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज तारीख हो चुकी है 26 नवंबर 2020 और आज भी जो है क्रिकेट से जुड़ी कुछ बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही है, जिसके बारे में आगे इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। तो भाइयों, अगर आप भी क्रिकेट के सच्चे वाले फ़ैन हो तो वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजिएगा। वहीं हमारे चैनल पर नए हो तो इसे याद से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि रोजाना अपडेट्स आप तक पहुँचते रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बात करें पहली अपडेट की, तो पहली बड़ी अपडेट आ रही है यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स की टीम को लेकर, जहाँ पर दोस्तों आकाश चोपड़ा ने कहा है कि IPL 2021 से पहले राजस्थान की टीम को किसी भी भारतीय खिलाड़ी को रिटेन नहीं करना चाहिए। उन्हें ऐसा लगता है कि IPL 2008 की चैंपियन टीम को IPL के अगले सीजन से पहले किसी भी भारतीय खिलाड़ी को रिटेन नहीं किया जाना चाहिए। आकाश चोपड़ा ने RR के लिए 3 विदेशी खिलाड़ियों को चुना है जिन्हें IPL 2021 से पहले रिटेन किया जाना चाहिए। उन्होंने इस लिस्ट में इंग्लैंड के तेज गेंदबाज Jofra Archer, allrounder Ben Stokes और विकेटकीपर बल्लेबाज जॉस बटलर का नाम लिया है। उनका कहना है कि इंग्लैंड के इन 3 खिलाड़ियों को फ्रेंचाइजी को जरूर रिटेन करना चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर मेगा ऑक्शन होता है तो मेरी राय में राजस्थान की टीम को जोफ्रा आर्चर, बेन स्टोक्स और बटलर को रिटेन करना चाहिए अगर मुमकिन हो तो। हालांकि मुझे नहीं लगता कि वे 3 विदेशी खिलाड़ियों को बरकरार रख पाएंगे, लेकिन अगर मुमकिन हो तो इन तीनों को राइट टू मैच के तहत रिटेन करना चाहिए। तो भाइयों, आकाश चोपड़ा का यही मानना है कि RR की टीम को तीनों ही विदेशी खिलाड़ियों को रिटेन करना चाहिए, मगर दोस्तों शायद ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर मेगा ऑक्शन होता है तो फिर कोई भी टीम जो है पहले तीन ही खिलाड़ियों को रिटेन कर सकती है। इसके बाद दोस्तों 2 खिलाड़ियों पर वो ITM card का इस्तेमाल कर सकती है, लेकिन इन 5 खिलाड़ियों में से केवल 2 ही विदेशी खिलाड़ी होने चाहिए। अब ऐसे में देखना ये होगा कि RR की टीम जो है किन 2 विदेशी खिलाड़ियों को रिटेन करती है, किन 2 खिलाड़ियों को वो अपने स्क्वाड में बरकरार रखते हैं। इसके बाद दोस्तों दूसरी बड़ी अपडेट आ रही है यहाँ पर Bcci के प्रेसिडेंट सौरभ गांगुली को लेकर, जिन्होंने IPL 2021 के ऊपर बहुत ही बड़ी अपडेट दी है। जी हाँ दोस्तों, गांगुली ने यह कहा है कि Bcci जो है पूरी कोशिश करेगी कि IPL 2021 का आयोजन जो है भारत में ही करवाया जाए और इसका आयोजन जो है भारत में ही होने वाला है 2021 में, अगर हालात अच्छे होते हैं तो फिर। इसके अलावा दोस्तों उन्होंने ये भी क्लियर कर दिया है कि IPL 2021 का आयोजन जो है मार्च से लेकर मई के बीच में होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, हमें एंडिंग मार्च में हो सकता है कि IPL 2021 का आयोजन देखने को मिले, जो मई तक चलने वाला है। अब इसके बाद दोस्तों तीसरी अपडेट आ रही है यहाँ पर इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया सीरीज से जुड़ी हुई, जहाँ पर दोस्तों टेस्ट सीरीज से पहले भारतीय टीम के लिए एक बड़ी खुशखबरी आ सकती है। जी हाँ दोस्तों, Rohit sharma और Ishant sharma जो है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 2 टेस्ट मैचों से लगभग बाहर हो गए हैं, लेकिन इन दोनों खिलाड़ियों को मौका देने के लिए Bcci ने क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया से बड़ी मांग की है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Bcci ने क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया से कहा है कि वो Rohit sharma और Ishant sharma के लिए क्वारंटाइन नियमों में थोड़ी सी ढिलाई बरते, जिससे कि ये दोनों ही खिलाड़ी जो टीम इंडिया के लिए उपलब्ध हो सके। आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया में 14 दिनों के लिए क्वारंटाइन होने का नियम है, लेकिन अगर क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया जो है Bcci की मांग मान लेती है तो फिर Rohit sharma और Ishant sharma जो है अंतिम 2 टेस्ट मैचों में हिस्सा ले पाएंगे और वहाँ पर उनके खेलने के आसार बन सकते हैं। इसलिए दोस्तों सभी फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है ऑस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज से पहले।
इसके बाद दोस्तों बात करें चौथी अपडेट की, तो चौथी अपडेट आ रही है यहाँ पर Rohit sharma की फिटनेस टेस्ट को लेकर, जहाँ पर दोस्तों 11 दिसंबर को जो है रोहित का फिटनेस टेस्ट होने वाला है, जिसमें ये क्लियर हो जाएगा कि वो ऑस्ट्रेलिया कब रवाना होंगे। 11 दिसंबर को उनका फिटनेस टेस्ट होगा, जिसके बाद अगर वो फिटनेस टेस्ट पास कर लेते हैं तो फिर वो ऑस्ट्रेलिया के लिए रवाना हो जाएंगे। इसके बाद दोस्तों बात करें पाँचवीं और आखिरी अपडेट की, तो ये अपडेट आ रही है दोस्तों लंका प्रीमियर लीग से, जहाँ पर दोस्तों लंका प्रीमियर लीग को फिक्स बताया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, रिपोर्ट्स की माने तो लंका प्रीमियर लीग जो है वो फिक्स है। ऐसे में दोस्तों आईसीसी जो है इन्वेस्टिगेशन में जुटी हुई है और ये पता कर रही है कि क्या लंका प्रीमियर लीग जो है सचमुच में फिक्स्ड है या फिर सही तरीके से खेला जा रहा है। मगर दोस्तों रिपोर्ट्स की माने तो लंका प्रीमियर लीग जो है वो फिक्स बताया जा रहा है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की सारी न्यूज़। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching दोस्तों, अपना बहुत ख्याल रखिएगा।